आज हम banarasi kachori बनाएँगे। सबसे पहले टू इज़ टू वन के रेशियो में आटे और मैदे को लेना है। उसमें हमें अजवाइन, मंगरेल और घी डालनी है और थोड़ा सा नमक भी डालना है। फिर इन सबको अच्छे से हमको मिक्स कर लेना है। फिर हल्का सा गुनगुना पानी हम इसमें मिलाएँगे और इससे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ये देखेंगे कि ये अच्छे से हमें बॉल बन जाए, इकट्ठी हो जाए। अगर नहीं मिलती है तो इसमें हम थोड़ा सा तेल और मिलाएँगे। फिर हम इसको नरम हाथों से गूंद लेंगे और बहुत ही नरम डो हमको तैयार करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये कितना नरम लग रहा है और इसमें काफ़ी सारी घी पहले से ही है। ये देखिए हमने इसको बना लिया है, इसकी हम लोई काट के अलग रख लेंगे। अब हम स्पाइस मिक्स लेंगे। ये कचौड़ी का मसाला है। इसमें हमने खड़ी सूखी धनिया, हींग, नमक, बड़ी छोटी इलायची, लौंग, जीरा, काली मिर्च, सूखी लाल मिर्च और सौंफ को लिया हुआ है। अब हम इसको हल्का सा भून करके इसको हमें पीस लेना है। अब हम पैन पर देसी घी डालेंगे और हमने जो रात भर भीगी हुई उड़द की दाल को पीसा था, जिसको कि हम पिट्ठी कहते हैं, उस पिट्ठी को हमको भूनना है। तो हमने पैन में देसी घी को डाल दिया है और अब हम इसमें उस पिट्ठी को मिलाएँगे और हमें इसको अच्छे से भूनना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमने इसमें पिट्ठी डाल दी है और अब हम इसको भून रहे हैं। और हमको एक एक इसमें दाना हमें अलग चाहिए, तो हमें अगर घी कम लग रही है तो हम इसमें बीच बीच में थोड़ी सी घी और मिलाते जाएँगे। ये हमें एकदम भुरभुरी सूखी चाहिए। एक एक दाना जितना ही अलग होगा, ये कचौड़ी आपकी उतनी ही खस्ती और खाने में स्वादिष्ट बनेगी। हमने देखिए इसको अच्छे से मिला रहे हैं और अब ये देखिए अब ये अलग होना शुरू हो गई है और जैसा कि आप देख सकते हैं और वो अलग हो गई है। अब हम इस मसाले को जो हमने पीस लिया है पहले से कचौड़ी का मसाला, इसमें मिलाएँगे और इसको वापस से थोड़ी देर के लिए, इसी समय हमें इसमें नमक भी मिला देना है और अब हम इसको वापस से भूनेंगे। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से भुन गई है और लगभग हर एक दाना इसका अलग-अलग हो गया है। ये देखिए कितनी सूख गई है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम अपने जो हमने डो तैयार किया था, हमने उसके गोले काट लिए हैं। अब हमको ये जो हमारी पिट्ठी है, अब हमको इसको भरना है। हम छोटी-छोटी लोइयाँ लेंगे और नरम हाथों से उसको भर लेंगे ताकि ये फटे नहीं। हमें ध्यान देना है कि फटे नहीं और बहुत हल्के से हमको इसको दबाना है, हमको इसको बेलने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए हमने सब इसको तैयार कर लिया है। अब हम कढ़ाई में देसी घी डालेंगे। आपकी इच्छा हो तो आप उसमें तेल भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें देसी घी डाली है। और अब हम देखिए इन कचौड़ियों को इसमें तलने को डाल दिया है। इन तली हुई कचौड़ियों को अब हमको टिश्यू पेपर में निकाल लेना है।
हमने तेल में से निकाल के एक टिश्यू पेपर पर तेल सूखने के लिए रख देंगे।
और अब ये देखिए हमारी गर्मा गर्म बनारसी कचौड़ियाँ तैयार हैं।